ओम श्री मात्रे नमः। एक समय की बात है, महाराजा भोज के दरबार में एक प्रश्न आया कि ऐसा कौन सा कुआं है जिसमें गिर करके कोई बाहर नहीं निकल सकता। राजा भोज ने अपने सारे दरबारियों को बुलाया, राज पंडित को बुलाया, सबसे पूछा कि वह ऐसा कौन सा कुआं है जिसमें मनुष्य खुद ही गिरता है और बाहर नहीं आता। तो सभी लोग इस प्रश्न का उत्तर ढूँढने लगे, लेकिन काफी विचार विमर्श के बाद भी इस प्रश्न का उत्तर नहीं मिल पाया। तो राजा भोज ने घोषणा की कि छः सात दिन के अंदर यदि इसका प्रश्न का उत्तर नहीं मिला, इस समस्या का समाधान नहीं खोजा गया, तो जो राज पंडित थे, जो मुख्य उस सभा के विद्वान थे, कहा कि उनसे जिनको राजा से वेतन आदि मिलता था, जिनका राजा के यहाँ सम्मान होता था, उनको कहा गया कि यदि आप इस समस्या का समाधान नहीं ढूंढ पाएंगे तो आपको इस देश से निकाला दे दिया जाएगा, इस देश से हम निकाल दिया निकाल देंगे। तो राज पंडित बड़ी ऊहापोह में विद्वान था, तथापि उसके पढ़ा हुआ था लेकिन कढ़ा हुआ नहीं था। तो ऐसे ही उदासी भरा चेहरा लेकर के जा रहा था। तो रास्ते में देखा कि कोई गडरिया जा रहा था, उसके साथ भेड़ और बकरियां थी, उनको चराने वाला गडरिया था। तो उसने उस राज पंडित के चेहरे को देखा, वह चेहरे पे बड़ी उदासी थी। उस गडरिये ने राज पंडित को प्रणाम किया, कहा महाराज पंडित राज, क्या हुआ, आप इतने उदास प्रतीत होते हैं, ऐसा क्या हुआ, उदासी का कारण क्या है? तो उस पंडित ने कहा कि हे गडरिये, तू क्या करेगा जान करके। उस गडरिये ने कहा, हो सकता है कि मैं कहीं किसी प्रकार आपका कहीं समाधान में सहायक हो सकूं, आपके समस्या के समाधान में। उस गडरिये ने कहा कि मैंने बड़ा सत्संग किया है, बड़े-बड़े विद्वानों का के आसपास में जा कर के उनकी सेवा आदि कर की है मैंने, तो हो सकता है कहीं ना कहीं मैं आपकी समस्या समाधान सुलझा दूं। अभी उस राजपुरुष जो विद्वान था, वह जो राज पंडित था, उसने सोचा चलिए जाता ही क्या है, छह दिन तो बीत गए, कल राजा देश निकाला दे ही देगा, तो इससे पूछने में हर्ज क्या है।
तो उसने कहा कि हे गडरिये, महाराज ने एक प्रश्न रखा है सभा में कि वह ऐसा कौन सा कुआं है जिसमें मनुष्य खुद गिरता है और उससे बाहर नहीं निकल पाता। तो मैं इस प्रश्न का उत्तर खोजने में असमर्थ हुआ, इसलिए मैं थोड़ा उदास हूं, क्योंकि कल सातवां दिन हो जाएगा। यहाँ गडरिये ने कहा, इसमें कौन सी बड़ी बात है, तो बड़ा आसान है, मैं आपको बता सकता हूं। अब राज पंडित के चेहरे पे मुस्कान आ गई। राज पंडित ने कहा, अरे वाह, ये कैसे बता सकता है? कहा कि बताइए। बोला, बताने के लिए आपको मेरा शिष्य बनना पड़ेगा। वो राज पंडित बड़ा विद्वान और ये एक सामान्य गडरिया, उसका अहंकार थोड़ा सामने आया। उस राज पंडित ने कहा कि देख लो, यदि आपको प्रश्न का उत्तर जानना है तो देखो शिष्य तो बनना पड़ेगा। उसने कहा ठीक है, मैं शिष्य बनूंगा। बोले चलिए, केवल शिष्य इतना ही नहीं, शिष्य बनने के साथ साथ आपको भेड़ का दूध पीना पड़ेगा। अब पंडित के दिमाग में थोड़ी और शंका हुई। पंडित ने कहा भेड़ का दूध देख लो, यदि जानना है तो। उसने कहा चलो ठीक है, मैं भेड़ का दूध पी लूंगा। लेकिन भेड़ का दूध भी गडरिये ने एक और शर्त रख दी, क्या मैं उसको मैं झूठा करूंगा, मेरा झूठा दूध पीना पड़ेगा। अब पंडित तिलमिलाया। पंडित कहा कि कैसा क्या क्या वो ऐसी कैसी कैसी बातें कर रहे हो, पहली तो भेड़ का दूध, उसके बाद झूठा। बोले देखो, यदि मुझे गुरु बनाना है, मैं आपकी समस्या का समाधान करूंगा, मेरा शिष्य बनोगे तो गुरु का झूठा पीने में क्या? कहा चल ठीक है, मैं पी लूंगा। फिर कहा देखो एक शर्त और है, इस शमशान में जो ये नरमुंड है, इसमें इस नरमुंड में उस जो नरक नर कंकाल की खोपड़ी होती है, उसमें उस दूध को निकालूंगा और उस दूध को आपको पीना पड़ेगा। अब पंडित का चेहरा बिल्कुल क्रोध से वो हो गया, आप क्या कह रहे हो, मैं नर कंकाल के खोपड़ी में, मनुष्य की खोपड़ी में दूध कैसे पीऊंगा मैं? पहले पहले झूठा, फिर भेड़ का, और बहुत सारी बातें। फिर देखा, देख लो आपकी मर्जी है, आप उचित हो समझो तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। अब अब राजा को, उसको पंडित को लगा कि आखिरी दिन है, चलो देश से निकाला दिया निकाल दिया जाएगा तो उसके लिए चल ठीक है, यदि संबंध का प्रश्न का उत्तर मिल जाता है, समस्या का समाधान हो जाता है, तो उसके लिए भी वह तैयार हो गया। अब देखिए कहाँ सारी शर्तें धीरे धीरे उस गडरिये ने अपनी सारी शर्तें मनवा ली, क्योंकि तृष्णा तृष्णा के चलते। इसलिए कहा, तृष्णा न जीर्णा वयमेव जीर्णा। वो तृष्णा कभी कम नहीं होती, बढ़ती ही बढ़ती जाती है। तो फिर उस गडरिये ने कहा, पंडित राज, ये देखो वो कुआं कौन सा है? वो तृष्णा का कुआं है, लोभ का कुआं है, जिसमें मनुष्य अपने आप उतर जाता। आप जैसे विद्वान पंडित, राज पंडित भी उस कुएं में उतर गए और अपने आप ही उतर गए। तो ये जो कुआं है वह लोभ का कुआं है, तृष्णा का कुआं है, जिसमें मनुष्य खुद उतरता जाता है और उतर करके बाहर निकलना। देखिए, मनुष्य की तृष्णाएं उसको आसानी से बैठने नहीं देती। जिसके पास, देखिए, जिसके पास कार है वह और बड़ी कार चाहता है, वह रोल्स रॉय चाहता है। जिसके पास रोल्स रॉय है वह हेलीकॉप्टर चाहता है। जिसके पास हेलीकॉप्टर है वो अपना जेट चाहता है। जिसके पास, माने जिसके बड़े से बड़ा, सब सब सोचते हैं कि मेरे से जितना भी जितना भी वो कर सकें। प्रत्येक आदमी तृष्णा उसकी इतनी होती है, मनुष्य की जो तृष्णा है वह इतनी ज़्यादा है कि वह भरती नहीं आसानी से, वो जीर्ण नहीं होती। तो वो कुआं कौन सा है जिसमें मनुष्य उतरता जाता है? वो तृष्णा का कुआं है, लोभ का कुआं है। तो ये बड़ी कहा पुरानी कहानी आज मेरे दिमाग याद आई मुझे, तो मैंने सोचा आप सभी मित्रों को शेयर करूं। तो अपने जीवन में भी देखिए, ये इस तृष्णा को अपने मन पे, अपने बुद्धि पे, विवेक पे भारी मत होने दीजिए। संतोष पुरुषस्य परम निधानम, कहीं ना कहीं संतोष भी करना चाहिए। संतोष ही पुरुष का परम निधान है। इन्हीं शब्दों के साथ ओम श्री मात्रे।